डियर फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त इस चैनल का होस्ट विकास स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel dynamic knowledge guru पर। डियर फ्रेंड्स, आज हम लोग फिफ्थ क्लास करेंगे chemistry की, बहुत ही important टॉपिक periodic table. यहाँ पे थर्टी क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ रिलेटेड फैक्ट्स डिस्कस करेंगे। तो ये मान के चलिए कि ये चैप्टर आपका पूरी तरह से तैयार हो जाने वाला है। बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए जाएंगे। तो फ्रेंड्स वीडियो के अंत तक बने रहिए, बहुत ही अच्छा ये लेक्चर आपके लिए होगा। चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि आवर्त सारणी ये कैसे बनाई गई। तो फ्रेंड्स स्टार्टिंग में सारे जो ना, अ, मतलब नाइनटीन सेंचुरी में सारे कई सारे वैज्ञानिक आए, उन्होंने कोशिश ये की कि मतलब वर्गीकरण किया जाए आवर्त सारणी का, तो किसी मौलिक गुण के आधार पर बनाकर की गई पदार्थों की ऐसी व्यवस्था जिसमें निश्चित अंतराल के बाद समान गुण वाले पदार्थ पुनः उपस्थित हों, उसे कहा गया कि आवर्ती व्यवस्था। कि मतलब एक पर्टिकुलर नंबर के बाद एक ऐसा नंबर आए तो उन उन एलिमेंट्स की प्रॉपर्टी समान हो। ठीक है, तो अभी हम लोग इस चीज़ को समझेंगे। चलिए क्वेश्चन के माध्यम से सीखने की कोशिश करते हैं। तत्वों का सबसे पहले वर्गीकरण किसने किया था? इस टाइप का अगर क्वेश्चन आता है फ्रेंड्स तो किसने किया था? डोबेरेनर ने किया था। ठीक है, तत्वों का सबसे पहले वर्गीकरण किसने किया था? डोबेरेनर ने। तत्वों के वर्गीकरण से संबंधित त्रिक नियम का प्रतिपादन किसने किया था? तो फ्रेंड्स ये त्रिक नियम का प्रतिपादन भी किया था डोबेरेनर ने। और त्रिक नियम ये था क्या फ्रेंड्स, इन्होंने तीन तीन एलिमेंट के ग्रुप में बनाने की कोशिश की थी और इस तरीके से बनाया था कि पहला एलिमेंट और लास्ट एलिमेंट का अगर परमाणु भार, एटॉमिक वेट का अगर हम एवरेज निकालें तो बीच वाले का आता था। फॉर एग्जांपल ऐसे इन्होंने कुछ ट्रिक बनाए, वो समझने की कोशिश करते हैं, जैसे लिथियम और यहाँ पे सोडियम और यहाँ पे पोटेशियम। तो फ्रेंड्स लिथियम का परमाणु भार सात और इसका उनतालीस, इन दोनों का एवरेज निकालेंगे तो फोर्टी सिक्स तो ट्वेंटी थ्री, इस तरीके से। ठीक है, लेकिन ये फेल हो गया क्योंकि ये फ्रेंड्स सारे एलिमेंट्स पे इम्प्लीमेंट नहीं हो पाया है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। त्रिक नियम ये आपको ध्यान रखना है कि जो त्रिक नियम था वो किससे रिलेटेड है, वो डोबेरेनर से है। ठीक है, तत्वों के वर्गीकरण से संबंधित अष्टक नियम का प्रतिपादन किसने किया? ऐसे ही फ्रेंड्स हूबहू क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिलेंगे। अष्टक नियम का प्रतिपादन किसने किया? तो अष्टक नियम का किया था न्यूलैंड ने। ठीक है, न्यूलैंड ने किया था अष्टक नियम का प्रतिपादन और त्रिक नियम का किया था डोबेरेनर ने। इतनी बात आपको याद रखनी है।
चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यदि तत्वों को बढ़ते परमाणु भारों के क्रम में लिखा जाए तो हर आठवां तत्व अपने से पहले तत्वों के समान गुण वाला होगा, यह नियम है। तो आठवां तत्व है फ्रेंड्स, तो यही अष्टक का नियम है। तो ये किसने कहा था? न्यूलैंड्स का अष्टक नियम है ये, ठीक है। इतनी बात समझ आ गई होगी। क्वेश्चन के माध्यम से ही फ्रेंड्स सारी बातें हम लोग यहाँ पे सीखने की कोशिश करेंगे। तत्वों के भौतिक व रासायनिक गुण उसके परमाणु भारों के आवर्ती फलन है होते हैं, यह नियम किसने प्रतिपादित किया? तत्वों के जो भौतिक और रासायनिक गुण होते हैं वो उसके परमाणु भारों के आवर्ती फलन होते हैं। परमाणु भारों के आवर्ती फलन होंगे तो friends Dmitri Mendeleev Russian scientist थे, इन्होंने ये दिया था। तो आवर्ती फलन होते हैं परमाणु भारों के, तो मेंडलीफ ने कहा था ये, ठीक है। इतनी बात आप आपको याद रखनी है। फ्रेंड्स एक छोटी सी लेकिन बहुत ही ज़्यादा important बात हम लोग थोड़ी सी यहाँ पे देख लेते हैं कि परमाणु संख्या या एटॉमिक नंबर किसे कहते हैं, ठीक है। एटॉमिक नंबर किसे कहते हैं, परमाणु संख्या किसे कहते हैं। तो फ्रेंड्स किसी तत्व के परमाणु के नाभिक में उपस्थित इकाई धनावेश की कुल संख्या उस नाभिक मतलब या फिर मतलब जितना पॉजिटिव चार्ज उसमें है, ठीक है, या उसमें उपस्थित जितने प्रोटॉन है उनकी कुल संख्या होती है वो कहलाती है मतलब परमाणु क्रमांक। जैसे कोई न्यूक्लियस है हाइड्रोजन का है तो इसमें क्या है एक मतलब प्रोटॉन है तो क्या है इसकी परमाणु संख्या एक हो गई। हीलियम है इसमें दो है तो क्या होगी इसकी दो परमाणु क्रमांक हो गया, ठीक है। लिथियम है तो क्या है तीन है तो परमाणु क्रमांक क्या हो गया तीन, इसमें प्रोटॉन है तो क्या हो गई यहाँ पे तीन हो गई परमाणु क्रमांक। एक चीज़ फ्रेंड्स और याद रखनी है कि जो प्रोटॉन्स की संख्या होती है वो इलेक्ट्रॉन्स की संख्या के बराबर होती है। एक पॉइंट आपको ये बहुत ही छोटा सा याद रखना है, ठीक है। और फ्रेंड्स जो परमाणु संख्या होती है एटॉमिक नंबर होता है, इसे हम डिनोट करते हैं जेड से, ठीक है। इतनी बात आपको समझ आ गई होगी फ्रेंड्स। अब परमाणु भार या एटॉमिक वेट की बात करते हैं। तो एटॉमिक वेट फ्रेंड्स क्या होता है, एटॉमिक वेट में इसे ए से डिनोट करते हैं और ये न्यूट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या के बराबर होता है, ठीक है। कई बार क्वेश्चन बेसिकली अगर ग्रुप डी की बात की जाए या रेलवे के एग्जाम की बात की जाए तो कभी-कभी क्वेश्चन इस टाइप से पूछ लेते हैं कि न्यूट् मतलब इसमें इलेक्ट्रॉन्स इतने हैं तो परमाणु भार बताओ, इस टाइप से क्वेश्चन पूछ लेते हैं, तो उसमें आपको ये हेल्पफुल रहेगा, ठीक है। मेंडलीफ के अनुसार तत्वों के गुण आवर्ती फलन होते हैं, मतलब मेंडलीफ के अकॉर्डिंग क्या था कि तत्वों के गुण आवर्ती फलन किसके किसके अकॉर्डिंग होते हैं, तो मेंडलीफ ने तो यही कहा था कि परमाणु भार पे, मतलब मेंडलीफ की जो आवर्त सारणी थी वो परमाणु भार पे आधारित थी। इतनी बात आपको याद रखनी है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम आवर्त सारणी का निर्माण किया था? तो फ्रेंड्स मेंडलीफ ने सर्वप्रथम आवर्त सारणी का निर्माण किया था, ये बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। आधुनिक आवर्त सारणी का प्रतिपादन किसने किया? तो आधुनिक आवर्त सारणी है, इसका प्रतिपादन किया मोजले ने, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों के वर्गीकरण का आधार क्या है? ठीक है, तत्वों का वर्गीकरण उसका आधार क्या है? जो पुरानी वाली आवर्त सारणी थी, मतलब मेंडलीफ वाली आवर्त सारणी थी, उसमें परमाणु भार आधार था, लेकिन आधुनिक आवर्त सारणी है, इसमें परमाणु क्रमांक आधार है, ठीक है फ्रेंड्स। इतनी चीज़ आपको समझ आ गई होगी। आवर्त सारणी उद्ग्रह स्तंभों को क्या कहते हैं? आवर्त सारणी में मतलब जो स्तंभ होते हैं, इस तरीके से आवर्त सारणी होती है, ठीक है। तो इस तरीके से, ठीक है, तो मतलब ये स्तंभ ऐसे, इस तरीके से ऐसे ऐसे आपने स्तंभ देखे होंगे कि आधुनिक आवर्त सारणी में ये अठारह होते हैं और यहाँ पे इस तरीके से रो होती हैं, सेवन होते हैं, ठीक है। तो स्तंभों को क्या कहते हैं? ये अठारह होते हैं, इन्हें क्या कहते हैं फ्रेंड्स? तो बहुत ज़्यादा आपको कंफ्यूज नहीं होता, इन्हें वर्ग कहते हैं या ग्रुप कहते हैं। तो मतलब ग्रुप्स होते हैं वो कितने होते हैं? अठारह होते हैं। आवर्त सारणी के क्षैतिज स्तंभ क्या कहलाते हैं? मतलब क्षैतिज मीन्स हॉरिजॉन्टल क्या कहलाते हैं फ्रेंड्स? तो इन्हें कहा जाता है आवर्त, पीरियड्स बोला जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। एग्जाम में ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हुआ है रेलवे के, तो बहुत ही ज़्यादा important है, इसमें कंफ्यूजन नहीं करनी है आपको, ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट देखते हैं, आधुनिक आवर्त सारणी में वर्गों की कुल संख्या है। तो वर्गों की कुल संख्या है, तो वर्ग कौन से हैं? जो वर्टिकल हैं, इस तरीके से। तो वर्गों की कुल संख्या बड़े आराम से लगा देंगे, 18 है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, आधुनिक आवर्त सारणी में आवृतों की संख्या है, तो आवृत या पीरियड्स कितने हैं? तो फ्रेंड्स सात होते हैं, ठीक है, ये चीज़ भी आपको याद रखनी है। आवर्त सारणी का जनक किसे कहा जाता है? तो फ्रेंड्स ये दिमित्री मेंडलीफ रशियन साइंटिस्ट, इन्हें कहा जाता है क्योंकि इन्होंने सबसे पहले आवर्त सारणी बनाई थी, ठीक है। तत्वों के भौतिक व रासायनिक परमाणु संख्या के आवर्त फलन होते हैं, यह नियम किसने प्रतिपादित किया? तत्वों के भौतिक व रासायनिक गुण परमाणु संख्या के आवृत्ति फलन होते हैं। परमाणु संख्या की बात हो रही है तो परमाणु संख्या पे फ्रेंड्स आधुनिक आवर्त सारणी आधारित है, तो ये मोजले ने आवर्त सारणी का प्रतिपादन किया था, ठीक है फ्रेंड्स। बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना, परमाणु भार आए तो आपको मेंडलीफ लगाना है, ठीक है।
अक्रिय तत्व इनर्ट एलिमेंट्स किस समूह के सदस्य हैं? तो फ्रेंड्स इस तरीके से आपने देखा होगा कि 18 यहाँ पे हाइड्रोजन होता है पहले, फिर हीलियम होता है। इस तरीके से आपने देखा होगा यहाँ पे आपके 18 होते हैं, वो क्या होते हैं यहाँ पे ग्रुप्स होते हैं, ठीक है। तो 18 ग्रुप्स में जो सबसे लास्ट का ग्रुप होता है इसे हम 18वां ग्रुप बोलते हैं या शून्य ग्रुप भी बोलते हैं, ठीक है, इसे पहला बोलते हैं, ठीक है। तो हमें कुछ ही ग्रुप हैं जो important है वो हमें याद रखने हैं, ठीक है। तो 18वां ग्रुप है या लास्ट वाला ग्रुप है, इसी में फ्रेंड्स क्या होता है, अक्रिय गैसें होती हैं, तो आपको ये चीज़ थोड़ी सी याद रखनी है, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, शून्य समूह या एटीन्थ, ठीक है, ये चीज़ उसमें क्या होता है, अक्रिय गैसें होती हैं। नेक्स्ट देखते हैं फ्रेंड्स मोस्ट important क्वेश्चन कि क्षार तत्वों को आवर्त सारणी के किस समूह में रखा गया है? क्षार तत्वों को किस में रखा गया है? तो फर्स्ट में ही रखा गया है, ठीक है। फर्स्ट वाले में क्या रखा गया है, हाइड्रोजन को छोड़ के बाकी सब क्षार तत्व हैं। किस समूह के तत्वों को सिक्का धातु कहा जाता है? तो फ्रेंड्स सिक्का धातु किस समूह के तत्वों को कहा जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो फ्रेंड्स ये कहा जाता है इलेवेंथ वाले को, ठीक है, इलेवेंथ वाले को सिक्का ग्रुप कहा जाता है। और इसमें कौन-कौन से, इसमें ये एलिमेंट्स आते हैं जो सिक्का बनाने के लिए यूज़ किए जाते हैं, मतलब कॉइन बनाने के लिए यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं शून्य समूह में रखे तत्व किस नाम से जाने जाते हैं। शून्य समूह या जो लास्ट वाला है अठारहवां समूह, तो अक्रिय गैसें होती हैं, तो उसे निष्क्रिय तत्व या अक्रिय गैसें, बात एक ही, आप बड़ी आसानी से ये ऑप्शन देखते ही लगा देंगे। सबसे भारी धातु है, तो सबसे भारी धातु फ्रेंड्स कौन सी है, ओस्मियम है। लास्ट सेकंड लास्ट वीडियो में हम लोगों ने यही डिस्कस किया था फ्रेंड्स, एलिमेंट्स के बारे में इस टाइप के जो क्वेश्चन आते हैं, तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, बहुत ही important है। सबसे हल्का सबसे भारी प्रकृति में कौन सा पाया जाता है, सबसे ज़्यादा सबसे कम, इस टाइप से, तो वो वीडियो आप ज़रूर देखें, बहुत ही important है। नेक्स्ट, कौन सा तत्व का मौलिक गुण है? तो फ्रेंड्स परमाणु संख्या है वो तत्व का मौलिक गुण होता है, ठीक है फ्रेंड्स। इस टाइप के फ्रेंड्स 100 प्लस वीडियोस हम लोगों ने कवर कर रखे हैं, आप लोगों ने अगर नहीं देखे हैं तो उन्हें देखें, और चैनल पे पहली बार हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैनल ये आपके लिए साबित होगा अगर आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं। और फ्रेंड्स वीडियो की पीडीएफ फाइल है वो आप हमारे TELEGRAM GROUP से ज्वाइन कर सकते हैं, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रत्येक आवर्त का अंतिम सदस्य होता है, तो प्रत्येक आवर्त का अंतिम सदस्य होता है, तो आवर्त कैसे होते हैं फ्रेंड्स, इस तरीके से ये आवर्त होते हैं, और आधुनिक आवर्त सारणी में 7 आवर्त होते हैं, ठीक है।
इस तरीके से सात आवर्त होते हैं। तो फ्रेंड्स पहला तो तत्व आपका, पहला तत्व तो ये हो गया, ठीक है, इसमें तो सारे क्षार वाले होते हैं। और सबसे लास्ट वाला फ्रेंड्स कौन सा हो गया, इसमें अक्रिय गैसें होती हैं। तो प्रत्येक आवर्त का अंतिम सदस्य होता है तो एक निष्क्रिय गैस, बड़े आसानी से आप लगा देंगे। प्रत्येक आवर्त का प्रथम सदस्य होता है, तो प्रथम सदस्य फ्रेंड्स देखा है कि क्षार धातु होती है। और फ्रेंड्स जो सेकंड होता है वो क्या होता है, मृदा क्षार धातुएं होती हैं। शून्य इलेक्ट्रॉन सजातीयता होती है, मतलब तो शून्य इलेक्ट्रॉन सजातीयता होती है कि जो ऑक्टेट कंप्लीट हो जाता है आउटर मोस्ट में, मतलब कोई भी वैकेंसी नहीं होती है, तो उसे क्या कहते हैं, शून्य संयोजकता कहते हैं। तो वो अक्रिय गैसों की होती है लास्ट में, ठीक है, क्योंकि आपने ये पढ़ा होगा two eight eighteen eighteen thirty two, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, कोई भी मतलब पूरा अष्टक उनका फुल होता है, इस वजह से क्या होता है कि शून्य इसकी सजातीयता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, वेरी important, SSC में आया हुआ क्वेश्चन है, आवर्त सारणी के दूसरे आवर्त में तत्वों की कुल कितनी संख्या है। तो फ्रेंड्स आप लोगों ने देखा होगा कि two eight eight eighteen eighteen thirty two और उसके बाद में जो शेष बचते हैं वो, ठीक है, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, ठीक है। इसी हिसाब से होते हैं, जैसे पहले आवर्त में दो होते हैं, दूसरे में कितने एट होते हैं, तीसरे में एट, चौथे में एटीन, फिर फिफ्थ में एटीन, फिर थर्टी टू, इस इसके अकॉर्डिंग, ठीक है। तो यहाँ पे एट होंगे फ्रेंड्स। ये आपका SSC 2015 में क्वेश्चन आया है। और इसके बाद नेक्स्ट सेम कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन पूछा गया दो साल बाद SSC में, आधुनिक आवर्त सारणी के पाँचवें आवर्त में कितने होते हैं, तो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पाँचवा, तो पाँचवें में कितने हो गए, अठारह हो गए, ठीक है फ्रेंड्स। तो इस तरीके से लगा देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रुप के तत्व सबसे ज़्यादा क्रियाशील होते हैं, ग्रुप सत्रह के तत्व सबसे ज़्यादा क्रियाशील होते हैं को क्या कहा जाता है, मोस्ट important. तो ग्रुप सत्रह, अठारह टोटल ग्रुप होते हैं फ्रेंड्स, तो सेकंड लास्ट की बात हो रही है, ठीक है, जिसमें फ्लोरीन, क्लोरीन ये आते हैं। तो फ्रेंड्स इन्हें कहा जाता है हैलोजन्स, और सबसे ज़्यादा क्रियाशील होते हैं जिसमें फ्लोरीन होता है वो सबसे ज़्यादा क्रियाशील होता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये मॉडर्न periodic table देख लो, देखो अठारह यहाँ पे क्या है फ्रेंड्स, ग्रुप्स हैं, ठीक है, और पीरियड्स कितने हैं, आवर्त, ठीक है, आवर्त कितने हैं यहाँ पे सात हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे क्या होता है, ये 57 से 72 के बीच के हैं वो यहाँ पे दे दिए जाते हैं नीचे को, और 89 से 103 तक यहाँ पे दे दिए जाते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए इस पे क्वेश्चन देखते हैं, बहुत ही important. आवर्त सारणी से बाएं से दाएं जाने पर, ठीक है, बाएं से दाएं जाने पर मतलब फ्रेंड्स आप लोगों को बाएं से दाएं इस तरीके से जाने पर परमाणु के आकार पर क्या प्रभाव पड़ता है, ठीक है फ्रेंड्स। और उसके बाद तो परमाणु के आकार पे क्या प्रभाव पड़ता है, तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख रहे होगे एक और दो परमाणु क्रमांक है, तीन है, चार है, पाँच है, ठीक है। तो यहाँ पे कंटिन्यू बढ़ता जा रहा है परमाणु क्रमांक। तो फ्रेंड्स एक चीज़ यहाँ पे देखने की कोशिश करें, जैसे कि लिथियम है यहाँ पे, ठीक है। तो लिथियम का परमाणु क्रमांक तीन है, मतलब इसके अंदर तीन प्रोटॉन होंगे, ठीक है। प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन की संख्या बराबर होती है, और जो इलेक्ट्रॉन की संख्या होती है वही क्या होता है, परमाणु क्रमांक होता है, या प्रोटॉन की संख्या होती है वही परमाणु क्रमांक होता है, ठीक है। जो धनात्मक चार्ज होता है प्रोटॉन, उसी की संख्या होती है आपकी परमाणु क्रमांक। तो इसका हो गया तीन। अब ये चार बेरिलियम है, इसमें क्या है, चार आपका प्रोटॉन्स रहेगा तो चार हो जाएगा। इसके बाद में क्या है, बोरान है, तो इसमें पाँच हो जाएंगे, ठीक है फ्रेंड्स। अब एक बात समझने की कोशिश करना कि जितना आपका नाभिक के अंदर पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा होगा वो क्या करेगा, बाहर जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे इनको अपनी तरफ खींचने की कोशिश करेंगे और साइज कम होता जाएगा, ठीक है, कम होता जाएगा। जब ज़्यादा अंदर पॉजिटिव चार्ज है तो ज़्यादा इसे खींचेगा अपनी तरफ, तो क्या होगा, पॉज मतलब यहाँ पे साइज कम होता जाएगा। तो क्या होता है, साइज घटता है, ठीक है। इस साइड से ऐसे जाएंगे तो साइज़ घटेगा, घटता है। इतनी बात आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, आवर्त सारणी में ऊपर से नीचे जाने पर क्या होता है, ऊपर से जाने, ऊपर से नीचे जाने पे फ्रेंड्स क्या होता है। इसमें फ्रेंड्स एक चीज़ आप ध्यान से समझने की कोशिश करना कि जैसे कि आवर्त चेंज होते हैं तो यहाँ पे हम लोगों ने डिस्कस किया था पीछे two eight eight eighteen eighteen, ठीक है। तो जो सेल्स होती हैं, सेल्स होती हैं जैसे कि ये नाभिक है, नाभिक के बाहर पहले में दो ही इलेक्ट्रॉन्स रह सकते हैं, मतलब एक ये है एक ये है, ठीक है। तो इस तरीके से, लेकिन अब जब जैसे ही हाइड्रोजन का देखेंगे फ्रेंड्स यहाँ पे, तो एक मिनट यहाँ पे थोड़ा सा रफ कर देते हैं, फिर आपको क्लियर समझ आ जाएगा। जैसे यहाँ पे हाइड्रोजन का देखते हैं, ठीक है, तो हाइड्रोजन का क्या है, एक है, तो ये, ये नाभिक है, यहाँ पे एक होगा, ठीक है। अब लिथियम का देखते हैं तो इसमें क्या है, ये नाभिक है, एक यहाँ पे इलेक्ट्रॉन हो जाएगा, एक यहाँ पे हो जाएगा, फिर अगली कक्षा में क्या होगा, एक होगा। इसी तरीके से क्या है, सोडियम का देखते हैं तो इसका क्या होगा फ्रेंड्स, टू एट और थ्री होगा। तो पहले ये नाभिक है, यहाँ पे दो होंगे, इसके बाद में यहाँ पे होंगे आठ होंगे, और इसके बाद में और एक कक्षा होगी, उसमें क्या होगा आपका तीन इलेक्ट्रॉन होगा, नहीं एक होगा उसमें, ठीक है, उसमें एक होगा। तो क्या हो जाएगा, जै कक्षाएं बढ़ती जाती हैं, कक्षाएं बढ़ती जाएंगी तो साइज बढ़ता जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स, बात इतनी समझ आ गई होगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बहुत ही ज़्यादा important है, ये भी इसी कॉन्सेप्ट पे है। आवर्त सारणी में बाएं से दाएं जाने पर विद्युत ऋणात्मकता पर क्या प्रभाव पड़ता है। इस तरीके से जाएंगे तो विद्युत ऋणात्मकता पे क्या प्रभाव पड़ता है। तो फ्रेंड्स विद्युत ऋणात्मकता का मतलब है कि कौन सा एलिमेंट है वो इलेक्ट्रॉन को जल्दी से मतलब अपने अष्टक पूरा करने के लिए ले लेगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स इस टाइप से बढ़ते जाते हैं तो बढ़ता जाएगा, क्यों बढ़ता जाएगा वो चीज़ अब देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, जैसे कि यहाँ पे बोरान है तो इसका क्या होगा, टू थ्री होगा, कार्बन है तो टू फोर होगा, ये है नाइट्रोजन तो यहाँ पर टू फाइव होगा, ऑक्सीजन का टू सिक्स होगा और फ्लोरीन का कि जो सबसे ज़्यादा है इसका टू सेवन होगा। मतलब आओ इसे अष्टक पूरा करने के लिए एक इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत है, तो इसे सबसे ज़्यादा चाहत है इलेक्ट्रॉन की, ठीक है। तो इसलिए क्या है, इसकी विद्युत ऋणात्मकता सबसे ज़्यादा होगी, फिर इधर वाले की कम होगी, इधर वाले की कम होगी, सेम कॉन्सेप्ट नीचे भी होगा, ठीक है। क्योंकि ये सत्रहवां जो ग्रुप है इसमें क्या है, हर एक के आउटर मोस्ट में कितने आपके एक एक की कमी होगी, ठीक है, एक एक इलेक्ट्रॉन की कमी होगी। तो मतलब इन्हें सबको चाहता है सबसे ज़्यादा कि इलेक्ट्रॉन मिल जाए, अष्टक अपना पूरा कर लें, ठीक है। तो मतलब इन सब की सबसे ज़्यादा विद्युत ऋणात्मकता है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स बाएं से जब दाएं जाएंगे तो क्या होगा, बढ़ती जाएगी विद्युत ऋणात्मकता। बात समझ आ गई होगी फ्रेंड्स। और क्या होता है, ऊपर से नीचे आने पर घटती जाती है, ठीक है। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बताएं, और आपका कोई भी सुझाव हो प्लीज़ उसे भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं।